Hello friends, welcome to study portal. Study portal में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, हम हर रोज रोजमर्रा की जिंदगी में ना जाने कितनी गाड़ियां हम देखते हैं सड़कों पर, और उन गाड़ियों की नंबर प्लेट्स पर जब आप गौर करते हैं तो आपको अलग-अलग तरह की नंबर प्लेट्स मिलती हैं। जैसे कि कोई व्हाइट कलर की नंबर प्लेट्स होती है, कोई ब्लैक, कोई येलो, कोई ब्लू, कोई ग्रीन भी। तो आपने क्या कभी नोटिस किया है इनका मतलब क्या होता है? इंडिया में अलग-अलग प्रकार की नंबर प्लेट्स क्यों जारी की गई है, कौन इनको जारी करता है, क्या इनका मतलब होता है और किस लिए ये यूज में आती हैं? क्या आपने इन सभी बातों पर गौर किया है? तो आइए इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि ऐसी नंबर प्लेट्स जो अलग-अलग तरीके की होती हैं, किस नंबर प्लेट्स का क्या मतलब होता है। दोस्तों, Study Portal पर आपको हर एक गवर्नमेंट एग्जाम के स्टडी मटेरियल प्रोवाइड होता है, चाहे वो आपका टीचिंग एग्जाम हो, UPSC, PCS, DSSB, KVS, CTET, MP TET, कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम आपको हर तरीके के स्टडी मटेरियल यहाँ पर प्रोवाइड होता है। तो इसके साथ साथ हमने कोशिश की है कि हम आपको कुछ ऐसे तथ्यों से भी रूबरू करवाएं जो हम रोजमर्रा की जिंदगी में देखते हैं और हम सोचते हैं कि इसका मतलब क्या होगा, लेकिन फिर भी हम कहीं ना कहीं अपने डाउट्स को क्लियर नहीं करते हैं और हम उस चीज को छोड़ देते हैं। आप में से जो इस वीडियो को देख रहे हैं, ना जाने कितने लोग होंगे जिन्होंने अलग-अलग नंबर प्लेट्स तो देखी होंगी, लेकिन कभी गूगल करके या कभी कोई वीडियो देख के या कभी किसी से पूछ के ये कंसेप्ट क्लियर करने की कोशिश नहीं की होगी कि इस गा-, NUMBER PLATE का मतलब क्या है। तो दोस्तों, जब भी आपको कोई भी डाउट आता है, या तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं इसी तरीके के डाउट्स कि किस चीज का मतलब क्या है, या कोई ऐसा डाउट जो आप हर रोजमर्रा की जिंदगी में देखते हैं और आपके मन में सवाल आता है कि ऐसा क्यों होता है, तो उस तरीके के क्वेश्चंस को आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हम आपके लिए वो वीडियो लाने की भी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहले देख लेते हैं किस किस तरीके की नंबर प्लेट्स होती हैं। ये आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं जो हम फ्रीक्वेंटली देखते हैं, जो आपके घरों में भी, आपकी बाइक पे, आपकी गाड़ी पे ये NUMBER PLATE होती है। ये होती है व्हाइट कलर की NUMBER PLATE जिस पर लिखा होता है ब्लैक कलर से। तो ये है number white number plate with black letters. आगे चलते हैं। इस तरीके की NUMBER PLATE भी आपने देखी होगी, हालांकि ये नंबर प्लेट्स आपको कम दिखाई पड़ती हैं, लेकिन आपने ये भी देखी होगी। इसके अलावा ये आप देख सकते हैं, ये ग्रीन कलर की NUMBER PLATE है जो जिसका नंबर स्टाइल कुछ अलग ही है। ये आपके स्टेट या यूनाइटेड, अ, टेरिटरी के नाम से स्टार्ट ना होके एरो से स्टार्ट होती है। तो इसको भी हम वीडियो में देखेंगे कि इसका मतलब क्या है। आगे ये भी एक इसी तरीके का है जिसमें कि आपका एरो से निशान से स्टार्ट हुआ है। ये आपकी ब्लू कलर की, ये आपने दिल्ली में या किसी भी, अ, मेट्रो सिटी में आपने ये, अ, यूजुअली देखी होगी। इसके अलावा Yellow Number Plate ये भी आप फ्रीक्वेंटली देखते हैं, जब भी आप ओला उबर, ओला उबर आप करते हैं तो उसमें आपको देखने को मिल जाती है।
ये आप देख सकते हैं, ये एक अलग तरीके की गाड़ी है जिस पे NUMBER PLATE आपको कहीं दिखाई नहीं दे रही है, सिर्फ आपको दिखाई दे रहा है तो अपना एम्बलम। तो ये भी हम इस वीडियो में देखेंगे कि इस गाड़ी का कौन यूज कर सकता है और किसको हमने ये अथॉरिटी दी हुई है। इसके अलावा आप देख रहे हैं कि Green Number Plate, ये दोस्तों हो सकता है कि आपने हर रोज चलते हुए बहुत ही कम देखी हो, तो इसका मतलब भी हम देखेंगे इस वीडियो में। और इसके अलावा है ये ये NUMBER PLATE भी आपने देखी होगी लेकिन बहुत कम, नई नई गाड़ियों पे ये NUMBER PLATE आपको देखने को मिलती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो इस वीडियो में बेसिकली सभी गाड़ियों, सभी प्रकार की गाड़ियों के नंबर प्लेट्स के बारे में हम जानेंगे कि क्या-क्या होता है। सबसे पहले है व्हीकल रजिस्ट्रेशन प्लेट, जिसको हम NUMBER PLATE भी बोलते हैं। तो जितने भी मोटराइज्ड हमारी रोड व्हीकल है India में, वो एक रजिस्ट्रेशन होता है, उनका एक लाइसेंस नंबर होता है। और क्या होता है, जो व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर है हम उसको बोलते हैं NUMBER PLATE. और जो ये NUMBER PLATE है इसको इशू कौन करता है, ये इशू होती है डिस्ट्रिक्ट लेवल के रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस, यानी कि आरटीओ। रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस को हम बोलते हैं आरटीओ। तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आरटीओ जो है अलग-अलग स्टेट के, रिस्पेक्टिव स्टेट के, वो इसको इशू करते हैं, जिनको ऑथर, जो आरटीओ के है the main authority on road matters. Road matters पे जो मेन अथॉरिटी है वो किसकी होती है, आरटीओ, यानी कि रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस। तो जो NUMBER PLATE है आपने देखी होगी आपकी बाइक या आपकी गाड़ी के आप फ्रंट में भी लगती है और आपके बैक में भी लगती है, तो दोनों साइड ही आपको नंबर प्लेट्स लगानी जरूरी होती है। अदर इसके अलावा कुछ गाइडलाइंस भी होती हैं कि आपको इस तरीके के नंबर प्लेट्स लगानी, जैसे कि अभी जो चला हुआ है आपको यहाँ पे India का सिंबल होना चाहिए, यानी कंप्यूटराइज जो NUMBER PLATE चली है वो चली हुई है। इसके अलावा कुछ फोन्स हैं जो आपके रेस्ट्रिक्टेड है, वो फोन्स आप नहीं यूज कर सकते NUMBER PLATE में। तो ये है, ये मैं आपको दावे के साथ कह सकती हूँ, बहुत लोगों के जिनको ये नहीं पता होगा, आपको ये तो पता है कि आप अपनी गाड़ी को लेकर, जो आपकी प्राइवेट गाड़ी होती है उसको आप किसी भी अदर स्टेट में लेके जा सकते हैं, लेकिन India में एक स्टेट ऐसा भी है जो है सिक्किम, जहां पर जो कार है आउटसाइड प्लेट्स की, यानी कि किसी और अदर स्टेट के NUMBER PLATE की वाली गाड़ियां उसमें कुछ स्थानों पर बार की गई हैं, कुछ एरिया पे वो रेस्ट्रिक्टेड एरिया पे वो बार है, आप वहां पे यूज नहीं कर सकते। तो एकमात्र जो ऐसा स्टेट है वो है सिक्किम, जहां पर आप अदर स्टेट्स की नंबर प्लेट्स की गाड़ियां कुछ एरियो पे, सभी सिक्किम में नहीं, कुछ एरियो पे बार है। और जो इंटरनेशनल व्हीकल रजिस्ट्रेशन कोड है वो क्या है अपने India का, I N D, this represents India. ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर India. चलो नेक्स्ट, अब देखते हैं कि कितने कितने प्रकार की नंबर प्लेट्स होती हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं vehicle information registration plates are formed as follow. ये है बेसिकली, ये आपने देखी है white number plates, white plate है ये with black letters, yellow number plate with black letters, black number plate with yellow letters, blue number plate with white letters, green number plate with white letters, और एक होती है एम्बलम ऑफ India से। तो हम यही इस वीडियो में देखने वाले हैं कि इन सभी नंबर प्लेट्स का मतलब क्या होता है और किस लिए ये जरूरी है, किस लिए आपको जानना ये जरूरी है, ये हम यहाँ पर देखने वाले हैं।
तो जो करंट फॉर्मेट है वो बेसिकली क्या है आपकी वीडियो का, आपकी NUMBER PLATE का, सॉरी, तो वो देख लेते हैं हम। जो करंट फॉर्मेट है रजिस्ट्रेशन इंडेक्स का वो बेसिकली चार पार्ट में होता है। जो आपके पहले दो लेटर हैं, जैसे आपने दिल्ली में है तो आपने देखी होगी डीएल से स्टार्ट होती है, तो जो दो लेटर हैं वो क्या रिप्रेजेंट करते हैं, वो रिप्रेजेंट करते हैं आपके स्टेट या यूनिट रेट पे। हरियाणा है तो जैसे एच आर, चंडीगढ़ है तो सी एच, इस तरीके से क्या करती हैं ये रिप्रेजेंट करती हैं आपके स्टेट या यूनियन टेरिटरी को। उसके आगे नेक्स्ट टू डिजिट जो होती है वो क्या रिप्रेजेंट करती है, वो करती है आपकी sequential number of a district. जब भी आप देखो जैसे डीएल है टू थ्री ऐसे स्टार्ट होते हैं तो ये सीक्वेंस रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे एक सीक्वेंस खत्म हो जाएगी तो थ्री स्टार्ट हो जाएगी, थ्री की सीक्वेंस खत्म हो जाएगी तो फोर स्टार्ट हो जाएगी। तो एक सीक्वेंस जो है वो रिप्रेजेंट करती है। Due to heavy volume of the vehicle registration number were given to the RTO office of registration elsewhere. तो आरटीओ ऑफिस इसको किस लिए यूज करते हैं, क्योंकि नंबर्स ऑफ व्हीकल्स इतने सारे हो जाते हैं तो वो सीक्वेंस यूज करता है। उसके बाद आता है हमारा थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में भी वन, टू या थ्री लेटर्स होते हैं। कुछ गाड़ियों पे आपने देखा होगा ऐसे होता है डी एल टू ए, और कुछ गाड़ियों पे आप देख रहे हैं D L two A B है। तो क्या है, पहले इस नंबर से स्टार्ट किए गए ए टू जेड, जब ये खत्म होगी सीरीज तो यहाँ पर हमने क्या शुरू कर दिया ए ए, फिर ए बी, इस तरीके से। तो इसीलिए ये क्या है सीक्वेंस है, एक एक डिजिट की भी हो सकती है, टू डिजिट की भी, और आगे आगे थ्री डिजिट की भी हो जाएगी। तो ये एक ऑनगोइंग सीरीज है ऑफ आरटीओ की ही। ये इसी भी इसीलिए क्योंकि जो व्हीकल्स है वो इतने सारे हैं, उसके लिए हमें यूज करनी पड़ती है सीक्वेंस एक अलग अलग देने के लिए। जो फोर्थ पार्ट है, फोर डिजिट क्या होता है, एक यूनिक नंबर होता है आपका फोर डिजिट का। जो आपके देखते हैं गाड़ी का नंबर क्या है, वो हम क्या बोलते हैं, लास्ट फोर डिजिट ही बोलते हैं। कभी भी आप कहीं पे पार्किंग के लिए, पार्किंग लोट के लिए जाते हैं या कोई भी आपसे पूछता है तो आप गाड़ी का नंबर क्या बताते हैं, आप पूरा नहीं बताते कभी, अभी आप क्या बताते हैं, जो लास्ट के फोर डिजिट, वो लास्ट के जो फोर डिजिट है वो आपका क्या रिप्रेजेंट करते हैं, गाड़ी का नंबर क्या है। फिफ्थ पार्ट आप बोल सकते हो ये एक इंटरनेशनल ओवल होता है आईएनडी, जो कि इंडिया रिप्रेजेंट करता है, और इसके अब ऊपर क्या होता है, एक होलोग्राम होता है जो चक्करा का होलोग्राम होता है। तो ये भी मैं आपको दिखाऊंगी कि ये कहाँ पर होता है। तो चलिए, जो कलर है बेसिकली पांच कलर कॉम्बिनेशन यूज होते हैं हमारे नंबर प्लेट्स में, blue, green, black, yellow, white, इस तरीके की हमारे पांच कलर कॉम्बिनेशन है। तो जो प्लेट्स हैं white background with black text है, वो क्या होती है, प्राइवेट व्हीकल्स होते हैं। हम इसमें देख लेते हैं आजकल जो ये नंबर प्लेट्स है, high security registration number plate ये होती है। ए एन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, स्टेट। उसके बाद ये सीक्वेंस है, उसके बाद ये ई चल रहा है, ठीक है, ये भी एक सीक्वेंस नंबर के बाद, और ये क्या है आपका गाड़ी का नंबर है बेसिकली। तो इसमें ये क्या है, white background indicating private vehicle है। ये व्हाइट बैकग्राउंड क्या दिखा रहा है, व्हाइट बैकग्राउंड दिखा रहा है कि ये आपका प्राइवेटली व्हीकल है, यानी कि आपका खुद का व्हीकल है, आप इसको चलाने के लिए आपको सिंपल अपना डीएल चाहिए तो आप इसको चला सकते हैं।
इसके आगे आप देख पा रहे हैं ये यहाँ पर है चक्रा, जो है क्रोमियम बेस्ड होलोग्राम का बना है विद इमेज ऑफ चक्रा। क्रोमियम बेस्ड होलोग्राम होता है बेसिकली ये। जो ये आपके होते हैं लॉक, तो ये नॉन रियूजेबल लॉक होते हैं, स्नैप लॉक डिसेंबल्ड होते हैं ये, ठीक है। यहाँ पर एक यूनिक सीरियल नंबर होता है, आपने देखा हो तो कभी भी, तो नंबर अटैच विद लेजर के साथ ये नंबर लिखा होता है। और जो इंडिया लिखा होता है वो बेसिकली क्या होता है, 45 डिग्री पे होता है ब्लू से, by dot hot stamping on foil पे जो हॉट स्टैम्पिंग करके उससे ये बना होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट हम देखते हैं कि फाइव कंपोनेंट्स होते हैं Indian नंबर प्लेट्स के, वो क्या क्या होते हैं वो हम देख लेते हैं। कलर मैंने आपको बता ही दिया कि कलर के बेस पे कोई व्हाइट है, कोई ब्लैक है, कोई येलो है, कोई ब्लू है, कोई ग्रीन है, तो इस तरीके की आपकी NUMBER PLATE होती है। उसके आगे है आपका लेटर का कलर। लेटर का कलर भी मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया, कोई येलो भी हो सकता है, कोई व्हाइट भी हो सकता है, कोई ब्लैक भी हो सकता है। नेक्स्ट इनिशियल लेटर्स और इनिशियल डिजिट जो हमने देखे अभी कि जैसे यहाँ पे है डी एल, उसके बाद लेटर्स क्या हो गए टू और डिजिट्स क्या होगी ये इस तरीके से होती है। नेक्स्ट क्या है four digit with prefix with letter, तो यहाँ पे जैसे ये, तो ये बेसिकली कंपोनेंट है आपके Indian नंबर प्लेट्स की। नेक्स्ट ये आप यहाँ पर देख पा रहे हैं एक पिक्चर मैंने लगाई है, तो इसमें आपको जो ये दिख रहा है ये क्या है, एम एच, ये रिप्रेजेंट कर रहा है स्टेट को, महाराष्ट्र। उसके बाद ये नंबर की सीक्वेंस, उसके बाद ये डिजिट और ये आपका फोर डिजिट का नंबर है। तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि क्या है व्हाइट नंबर प्लेट्स है विद ब्लैक लेटर्स के, तो इसका मतलब क्या होता है। तो White Number Plate जो कि आप एग्जाम्पल देख पा रहे हैं ये है, इसका मतलब क्या है। तो दोस्तों जो White Number plates होती हैं वो बेसिकली क्या होती है, व्हाइट बैकग्राउंड होता है, उसके ऊपर ब्लैक अक्षर से लिखा होता है। ये आपके प्राइवेट व्हीकल्स होते हैं, ये आपके अपने प्राइवेट यूज के लिए होते हैं। आप इसको प्राइवेट यूज कर सकते हैं लेकिन आप इसको कमर्शियल यूज नहीं कर सकते और इसको आप किसी भी दूसरे स्टेट में ले जा सकते हैं, आपको कोई भी रोड टैक्स नहीं देना होता है इसके लिए। अगर आप कमर्शियल ले जा रहे हैं तो आपको उसके लिए देना होता है। और इसके लिए जो आपका ड्राइविंग लाइसेंस, जो आपका सिंपल ड्राइविंग लाइसेंस होता है, अगर आप बाइक चला रहे तो आपका टू व्हीलर, कार चला रहे तो फोर व्हीलर, जो सिंपल ड्राइविंग लाइसेंस होता है आपका वो इसमें यूज में आता है। तो आप इसमें ध्यान रखिएगा कि इसको आप कमर्शियल पर्पज के लिए यूज नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे हैं ये क्या है, ये एक Yellow Number Plate है जिस पर ब्लैक कलर से वर्डिंग है, यानी कि Yellow Number Plate हम देखते हैं। तो ये बेसिकली कमर्शियल होती हैं, ट्रक्स में भी आपको मिल जाएंगी, टैक्सीज में मिल जाएंगी। आप दिल्ली में, बैंगलोर में आप जब भी यहाँ यूज करते हैं तो ओला, उबर, ये बहुत सारी टैक्सीज हैं जो आप यूज करते हैं। तो ओला, उबर, इनका क्या होता है कि Yellow Number Plate होता है ब्लैक टैक्स के साथ होता है। इसका मतलब ये है कि ये कमर्शियल यूज के लिए है, ये सिर्फ कमर्शियल पर्पज के लिए ही यूज की जा सकती है। और जो driver of the vehicle must have a commercial driving permit, जो इसको चला रहा है उसके पास क्या होना चाहिए, एक कमर्शियल ड्राइविंग परमिट होना चाहिए, उसका पर्सनल से ये नहीं चल पाएगी। नेक्स्ट आप देख पा रहे हैं इसमें उल्टा है, ब्लैक तो प्लेट है लेकिन येलो से लिखा हुआ, तो इसका मतलब क्या है, black number plate with yellow letters. तो उसका मतलब क्या है कि ये भी एक Commercial Vehicle ही होती है, लेकिन ये आपको रेंट पर मिल जाती है सेल्फ ड्राइव के लिए। जैसे कि एग्जांपल आप देख सकते हैं जूम कार, जूम Cars में जब आप देखते हैं तो आपको ब्लैक Number Plate मिलेगी और येलो से वर्डिंग होगी। तो ये आप किसी भी कमर्शियल पर्पस के लिए ले जा दे सकते हो without the limitation of driver, यानी कि आप इसको सेल्फ ड्राइव कर सकते हो, इसमें ड्राइवर रखना जरूरी नहीं है। और इसको आप आ, क्या है सिंपल अपने जो आपका डीएल है उससे भी आप इसको चला सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि Green Number Plate है विद व्हाइट डेजर्ट। तो इसका मतलब क्या होता है, जो आपने बहुत ही कम देखे होंगे आई गेस। तो Green Number Plate का मतलब होता है इको फ्रेंडली। ग्रीन किस लिए होता है? Eco friendly. तो green plates with black lettering are meant for a vehicle run with electricity. इसका मतलब है कि ये इलेक्ट्रिसिटी से चलती हैं और undoubtedly these vehicles with green number plates are eco friendly. ये इको फ्रेंडली होती हैं। It is also sign of cooperation with government to save petrol, यानी कि ये एक कोऑपरेशन दिखाता है आपका गवर्नमेंट के साथ पेट्रोल सेव करने के लिए। नेक्स्ट आप देख पा रहे हैं ब्लू कलर की गाड़ी है, Blue Number Plate है और व्हाइट इस पे लेटर्स है। तो इसका मतलब क्या होता है, ये आप एग्जांपल देख पा रहे हैं। इसमें आपको क्या दिखाई दे रहा है, इसमें आप बोलोगे कि ऐसे डीएल या फिर आपका सी एच एच आर, ये तो दिख नहीं रहा, स्टेट तो दिख नहीं रहा। आपको लेटर जो दिख रहे हैं स्टार्टिंग ही किससे हो रही है, नंबर से हो रही है, एंडिंग भी नंबर से हो रही है, बीच में क्या है CD. What do you mean by CD या what do you mean by nineteen nineteen का मतलब क्या है, सीडी का मतलब क्या है, वो अब हम इस वीडियो में इसमें देखने वाले हैं। तो vehicles belonging to foreign missions, ये उन लोगों के लिए है जो फॉरेन मिशंस के लिए, फॉरेन मिशंस पे आए, यानी कि फॉरेन से India में कुछ काम करने के लिए फॉरेन लोग हैं। इसमें आपको मिलेंगे लेटर्स, वो मिलते हैं यूएन, यानी कि यूनाइटेड नेशन। यूएन अगर लिखा है यहाँ पर सीडी की जगह यहाँ पे यूएन लिखा है तो इसका मतलब होगा यूनाइटेड नेशन। जो ये सीडी लिखा है इसका मतलब क्या है, डिप्लोमेटिक कॉप्स। और अगर यहाँ पे सीसी लिखा होता है तो उसका मतलब क्या है, कंसुलर कॉप्स, ठीक है। और ये जैसे 19 है, ये आपका रिप्रेजेंट करता है कंट्री को, तो कंट्री के कोड है। जैसे हमने अपने India में क्या है, स्टेट को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, दिल्ली को डीएल से, हरियाणा को एचआर से, इसी तरीके से ये जो है ये कंट्री का कोड है। आप ये गूगल सर्च कर सकते हैं, आपको कंट्री के कोड मिल जाएंगे कि कौन सा नंबर किस कंट्री को रिप्रेजेंट करता है। तो ये बेसिकली फॉरेन मिशन के लिए ये गाड़ी आपको जनरली कहाँ मिल जाएंगी, दिल्ली में जो एम्बेसी वाली लाइन है, जो एम्बेसी वाले लोग हैं जनरली वो भी इसको यूज करते हैं, जहाँ पे सारी एम्बेसी बनी हुई है, सारे जो कंट्री के हाउसेस बने हुए हैं, वहां पर आप इस गाड़ियों को देख सकते हैं इजिली। ये आप देख सकते हैं, आपको देखने से पता चल रहा है किसकी गाड़ी है, ये एक मिलिट्री की गाड़ी है। इसमें बेसिकली नंबर प्लेट्स, आप बोले कि यार नंबर प्लेट्स तो लगी नहीं है, यहाँ पे ही नंबर लिखा है। तो मिलिट्री की जो गाड़ियां होती हैं उसमें ये जरूरी नहीं है कि किस तरीके की Number Plate होगी, ब्लैक पे होगा, ग्रीन पे होगा या किस तरीके का होगा, लेकिन ये नंबर से रिप्रेजेंट करते हैं। तो मिलिट्री व्हीकल में अगर आप ये बोलोगे कि ये ग्रीन पे है तो ये भी एक मिलिट्री व्हीकल है, और ये आप ब्लैक पे देख पा रहे हैं तो ये भी एक मिलिट्री व्हीकल है। मिलिट्री व्हीकल की पहचान क्या है कि ये एक एरो से स्टार्ट होगा। तो एरो जो है अपना ये बेसिकली ब्रिटिश रूल से स्टार्टिंग है। तो जो अपवर्ड पॉइंटिंग एरो है, ये ब्रॉडवे एरो बोलते हैं इसको, या तो ये फर्स्ट कैरेक्टर होता है या आपका ये थर्ड कैरेक्टर हो रहा होता है। जनरली आपका फर्स्ट कैरेक्टर ही होता है और ये हमारा ब्रिटिश रूल से चला आ रहा है। तो ये टू डिजिट होती है बेसिकली, इसके बाद वो बताती है कि किस ईयर में ये बना है। जैसे कि ये टू जीरो टू है, ये जीरो टू है, तो ये कब बनी है, 2002 में बनी है। ये जीरो थ्री है, ये 2003 में बनी है, तो ये ये रिप्रेजेंट करती है। फिर अल्फाबेट इसके बाद वो प्रोक्योरमेंट बताती है। जैसे यहाँ पे डी है, यानी कि ये क्या है, अपनी हैवी ड्यूटी टाइप है, ये ट्रक्स है। बी है तो ये बेसिक जीप का नंबर है, ये बेसिक जीप का नंबर है, ठीक है। तो उसके बाद आपका एक यूनिक सीरियल नंबर होता है, ये आपका रिप्रेजेंट करता है। अब इसको आरटीओ नहीं करता रजिस्टर, इसको लाइसेंस कौन नहीं देता, आरटीओ नहीं देता, इसको कौन देता है, ministry of defence. Ministry of defence ही इसको रजिस्टर करती है, वही इसका लाइसेंस देती है, आरटीओ इसका लाइसेंस नहीं देता है। तो ये बात आप याद रखिएगा। इसके अलावा क्या होता है कि जो प्लेट है उसके ऊपर आपने कभी स्टार भी देखे होंगे, one star, two star, three star. तो इन स्टार का मतलब क्या होता है, वन स्टार का मतलब होता है ब्रिगेडियर, फोर स्टार का मतलब होता है चीफ, फाइव स्टार का होता है फील्ड मार्शल या एडमिरल। नेक्स्ट, अब आप यहाँ पर देख पा रहे हैं एक रेड कलर की प्लेट है जिसपे एम्बलम छपाई, हम आपको नेक्स्ट में पिक्चर में दिखा देती हूँ, और यहाँ पर एक फ्लैग का निशान भी है। तो ये आप गेस कर सकते हैं किसकी है। ये बेसिकली यूज करते हैं हमारे प्रेसिडेंट और गवर्नर, यानी कि रेड प्लेट्स पे एम्बलम ऑफ इंडिया होता है गोल्ड में बेसिकली। ये आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, फ्लैग को भी टांगने का इनका राइट्स है। ये हम उन लोगों को देते हैं जिनके लिए हम सम्मान पर सम्मान व्यक्त कर रहे हैं, उनके लिए कोई NUMBER PLATE हम नहीं देते हैं, बल्कि रेड पे हम उनको एम्बलम लगाने की अथॉरिटी देते हैं। तो red plates have no number on them, red plates जिनके ऊपर कोई भी नंबर नहीं होता, बल्कि क्या होता है, गोल्डन एम्बलम होता है इंडिया का। तो ये कौन यूज करता है, अपना प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और गवर्नर्स ऑफ द स्टेट ही इसको यूज कर सकते हैं। तो these special plates with national symbols of the golden emblem signifying the executive authority of vehicle user. तो ये जो NUMBER PLATE है ये क्या डिफाइन करती है, एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी। क्या डिफाइन करती है ये, executive authority of vehicle user, यानी कि इसको सिर्फ कौन कौन यूज कर सकता है, या तो हम प्रेसिडेंट और या फिर गवर्नर, गवर्नर ऑफ स्टेट इसको यूज कर सकता है। नेक्स्ट, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं Red Number Plate पे व्हाइट लेटर्स, तो इसका मतलब क्या है, ये आपके बेसिकली क्या होते हैं, टेस्ट व्हीकल्स होते हैं। रेड नेम प्लेट जो होती है for use by vehicles manufacture while testing और प्रमोटिंग ए न्यू व्हीकल। जब भी आपने देखा होगा कोई भी आप गाड़ी बोलते हो मतलब टेस्टिंग ड्राइविंग के लिए आती है, टेस्ट ड्राइव के लिए कोई देते हैं, तो क्या होती है वो रेड होती है, उस पर व्हाइट व्हाइट से लिखा होता है। कई बार आपने देखी होंगी कोई एजेंसी है वहां पे बहुत सारी गाड़ियां खड़ी होती है, बेसिकली उस पर यही प्लेट होती है। या फिर कोई ऐसी गाड़ी है जो सिर्फ टेस्टिंग के लिए आई है, अभी इस पे मतलब टेस्ट करके ठप्पा लगना बाकी है, तो आ, क्या होगा, वो रेड नंबर प्लेट्स होते हैं जिसपे व्हाइट से लिखा होता है। ये बेसिकली टेस्टिंग पर्पज के लिए या किसी को प्रमोट करने के लिए यूज होती है।
ये आप देख पा रहे हैं ये क्या है, ए ऑब्लिक एफ। यहाँ पर तो कोई नंबर नहीं दिख रहा, ना कोई डिजिट की सीक्वेंस है, ना कोई नंबर की सीक्वेंस है, ना कोई स्टेट यहाँ पे पता चल रहा है, यहाँ पे कुछ नहीं पता चलता। तो इस गाड़ी का मतलब क्या है, तो देखते हैं ये क्या है। A stands for applied, F stands for four, यानी कि अप्लाइड फॉर। जब भी आप कोई नई गाड़ी लेते हैं, जब भी आप कोई नया व्हीकल लेते हैं, तो क्या होता है, या तो आपको टेम्पररी नंबर मिलता है, और टेम्पररी नंबर आजकल जनरली मिल जाता है, अदरवाइज टेम्पररी नंबर नहीं मिलता है, तो उस पर आपको लिखा होता है ए एफ। ये आप तभी तक यूज कर सकते हैं जब तक आपका परमानेंट नंबर नहीं आ जाता, यानी कि अप्लाइड फॉर। जब भी आप ऐसा लिखा होता है तो, अ, कोई भी बंदा देख के समझ जाता है, पुलिस वाला जो होता है वो देख के समझ जाता है कि अप्लाइड फॉर है, यानी कि अभी इसकी Number Plate जो है परमानेंट वो नहीं आई है, तो वो ये ए एफ लिख रहा है। या इसकी जगह पर लोग ये क्या यूज करते हैं, टेम्परेरी नंबर प्लेट्स। जो आपने देखा होगा ब्रैकेट में क्या लिखा होता है, टी, टी लिखा होता है, वो होता है टेम्परेरी नंबर प्लेट्स, यानी कि परमानेंट Number Plate अभी आना बाकी है। अकॉर्डिंग टू स्टेट यूज करते हैं, कुछ टेम्परेरी नंबर दे देते हैं, कुछ ए एफ दे देते हैं, तो इस तरीके से। तो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में, आज की वीडियो में इतना ही था आपके लिए। अ, तो Study Portal eight double four seven four one zero one zero eight ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है। आपको किसी भी एग्जाम की तैयारी आप कर रहे हैं, किसी भी, अ, आपको कोई भी Competitive exam आपको क्लियर करना है, तो आप उसके लिए स्टडी मटेरियल हमसे इस नंबर पर कांटेक्ट करके मंगवा सकते हैं। ये नंबर आप Dr vijay के नाम से सेव कर सकते हैं या फिर Study Portal के नाम से सेव कर सकते हैं। इसके लिए आप UPSC, state PCS, KVS, DSSB, CTET, MPTET, REET या कोई भी और, अ, स्टेट का टेट, जैसे कि तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, बिहार, यूपी, कोई भी किसी भी चीज़ का टीचिंग एग्जाम है, एसएससी है, बैंकिंग है, रेलवे है, यूपीएससी है, पीसीएस है, किसी भी तरीके की अगर आप कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपको कोई भी हेल्प चाहिए तो आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको जो भी कोई भी, अ, क्वेरी आती है, कोई भी, अ, आपका, अ, कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम आपकी क्वेरी को जल्दी ही सोल्यूशन देंगे। और इसके अलावा कोई भी वीडियो अगर आप किसी भी कहीं, अब हम, अ, जनरल की भी कोशिश करेंगे कुछ जनरल बातें आपको सिखाने की, तो इस तरीके की वीडियो या फिर गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी के लिए तो आपकी हिंदी, इंग्लिश, जीएस, मैथ्स, आपकी हर तरीके की वीडियो यहाँ पर है। कुछ पुराने आपके प्रैक्टिस सेट पेपर्स भी हैं, कुछ, अ, जो पुराने आपके एग्जाम है उसके आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस विद सॉल्यूशंस है, तो आप वहां पर विजिट कर सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको जो भी नोटिफिकेशन आए वो आपको टाइम पर मिलती रहे, आपको पता चल जाएगी जैसे ही कोई वीडियो अपलोड होती है। तो दोस्तों इस वीडियो को जितना हो सके उतना लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी उनकी भी जनरल नॉलेज कुछ बातें उनकी भी बढ़े। जरूरी नहीं कि हर एक बच्चा जो कि Competitive exam की तैयारी कर रहा है उसके लिए जानना जरूरी है, बल्कि हर एक देश के नागरिक के लिए जानना जरूरी है कि किस Number Plate का मतलब क्या होता है। तो दोस्तों जुड़े रहिए हमारे साथ, हम आपके लिए ऐसी वीडियो और लेके आते रहेंगे। Thank you so much, all the best for your exam.